नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel online exams taiyari पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं HSSC CET breaking news. दोस्तों ग्रुप डी रिजल्ट अभी नहीं आने वाला है, ग्रुप डी पोर्टल खुलेगा, अभी ग्रुप डी का पोर्टल खुलने वाला है। सभी आठ लाख को जरूरी नहीं तो ग्रुप डी से होना पड़ेगा बाहर। दोस्तों अंत में हरियाणा टीजीटी के बारे में भी इसमें चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो की संपूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमारे इस वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखें, जिससे कि इस वीडियो की संपूर्ण जानकारी आपको प्राप्त हो सके और आप ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त कर सकें। दोस्तों समय की कमी होने के कारण मैं लेट तो हो गया, लेकिन दोस्तों ये आपके लिए बहुत ही ज़रूरी न्यूज़ थी, इसलिए मैं लेट होकर भी आपके लिए लेके आया हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे दिया गया है हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के ग्रुप डी का सीईटी रिजल्ट घोषित होने में अभी भी समय लगेगा। तो दोस्तों ये अलग अखबार की कट है और दोस्तों दूसरे अखबार में दिया गया है यही बात, इसी माह पूरी होगी ग्रुप डी भर्ती तेरह हजार पाँच सौ छत्तीस पदों पर दोगुने अभ्यर्थियों को बुलाने की तैयारी में आयोग। सॉफ्टवेयर तैयार करा रहा है आयोग, जिस पर अभ्यर्थी से पसंदीदा विभाग पूछा जाएगा। इससे दोस्तों अभ्यर्थी से विभाग पूछा जाएगा कि आप कौन से विभाग में जाना चाहेंगे। दोस्तों प्रदेश में ग्रुप डी की भर्ती प्रक्रिया इकतीस दिसंबर तक पूरी करने की तैयारी चल रही है। भर्ती के लिए हुई परीक्षा का परिणाम पंद्रह दिसंबर तक आने की संभावनाएं जताई जा रही है, यानी कि ओनली फॉर दोस्तों संभावना ही है, लगभग निश्चित है कि आपका पंद्रह दिसंबर तक आपका रिजल्ट आ जाएगा। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए ने यह परीक्षा ली थी। करीब अट्ठाईस हजार से अधिक अभ्यर्थियों ने परीक्षा परीक्षा के बाद प्रश्नों पर सवाल उठाए थे। इस संदर्भ में एनटीए द्वारा सभी प्रक्रिया पूरी की जा चुकी है। अब हरियाणा कर्मचारी चयन ने एक सॉफ्टवेयर तैयार कराने का निर्णय लिया है, जिस पर मेरिट में आने वाले युवा अपना पसंदीदा विभाग का नाम भर सकेंगे। आयोग के चेयरमैन भोपाल सिंह खदरी ने कहा है कि 15 दिसंबर तक रिजल्ट व अगले 15 दिन में ज्वाइनिंग दी जाएगी। दोस्तों यह तैयारी भी कर रहा है आयोग। आयोग यह भी तैयार कर रहा है कि एक पद के लिए कितने गुणा अभ्यर्थियों को बुलाया जाए। दूसरा ऑप्शन यह भी है कि तेरह हजार पाँच सौ छत्तीस हजार पदों के लिए मेरिट में आने वाले विद्यार्थियों से दो गुना यानी कि छब्बीस हजार अभ्यर्थियों को बुलाया जाए। उदाहरण के तौर पर यदि मेरिट सत्तर प्रतिशत पर रुकती है तो इसमें से सामाजिक आर्थिक लाभ के पाँच अंकों को घटाकर पैंसठ फीसदी अंक लाने वालों को भी इसमें बुलाया जाएगा। और दोस्तों इसमें आपसे विभाग का भी चयन किया जाएगा। अगर आप विभाग का चयन नहीं करते हैं तो आप इससे बाहर हो सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे भी दिया गया आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी से दैनिक सवेरा ने सोमवार को पूछा कि ग्रुप डी सीईटी की रिजल्ट कब तक जारी होगा, तो अध्यक्ष ने जवाब दिया कि एनटीए ने लिखित परीक्षा का रिजल्ट तैयार कर लिया है और उन्होंने आयोग से सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंक मांग लिए हैं, मगर रिजल्ट घोषित करने से पहले सॉफ्टवेयर तैयार किया जा रहा है। उन्होंने बताया है कि सॉफ्टवेयर के जरिए उम्मीदवारों से यह विकल्प मांगा जाएगा कि क्या वे ग्रुप डी की नौकरी चाहते हैं, तो उम्मीदवार न कहता है तो मेरिट में होने के बावजूद भी उम्मीदवार का ग्रुप डी में चयन नहीं होगा। अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी ने बताया है कि अगर उम्मीदवार हाँ कहता है तो उसके सामने पदनाम और विभाग के नाम लिस्ट खुल जाएगी। इनमें से उम्मीदवार विकल्प भरे कि वह कौन से पद और विभाग में जाना चाहता है। उन्होंने बताया कि विकल्प मांगने के लिए सॉफ्टवेयर तैयार हो रहा है, इसे तैयार करने में दो सप्ताह का समय लग सकता है। अध्यक्ष ने बताया कि जैसे ही सॉफ्टवेयर तैयार हो जाएगा उसी समय सामाजिक आर्थिक मानदंड के लिए एनटीए को भेज दिया जाएगा। एनटीए दो तीन दिन में इन अंकों को जोड़कर सीईटी स्कोर जारी कर देगा। और दोस्तों अब बात करते हैं टीजीटी उम्मीदवारों के लिए। तो, तो दोस्तों टीजीटी उम्मीदवारों की जो कि सुनवाई होने वाली है 20 दिसंबर 2023 को। तो दोस्तों ऐसी नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में जो बेल आइकन बनता है उसे प्रेस जरूर करें, जिससे कि जो भी नोटिफिकेशन लेके आऊँ उसकी जानकारी आपको प्राप्त हो सके और आप ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त कर सकें। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, थैंक्स फॉर वॉचिंग।